शहर का पांचपावली पुलिया, जहां से हर रोज हजारों की तादाद में नागरिक यातायात करते हैं। आपको बता दें कि इस पुलिया की हालत खस्ता हो गई है। लोग अपनी जान जोखिम में डालकर इस पुलिया से आवाजाही करते हैं, इसलिए इस पुलिया की मरम्मत करने की मांग को अनिल अहिरकर के नेतृत्व में पुलिया पर बैठकर प्रशासन के विरोध में आंदोलन किया गया है।
पिछले दो साल से सरकार विकास कार्यों के नाम पर शहर में सीमेंट कंक्रीटिंग सड़क कार्यों पर करोड़ों रुपए खर्च कर रही है। साथ ही शहर के बाहर जाने वाले बाईपास और अन्य सड़कों का काम शुरू किया जा रहा है, लेकिन nagpur शहर के पांचपावली पुल पर बने बड़े-बड़े गड्ढे प्रशासन को नजर नहीं आ रहे हैं। वहीं आए दिन हो रहे दुर्घटनाओं की ओर प्रशासन का ध्यान आकर्षित करने के लिए गोलीबार गांजा खेत ट्रेडर्स एसोसिएशन शहरी सेल की ओर से लोक निर्माण विभाग के खिलाफ अनोखा विरोध प्रदर्शन किया गया। शहर में चल रहे कंक्रीटिंग और आंशिक सड़क कार्यों को तत्काल पूरा करने के लिए निर्माण विभाग के अधिकारियों के साथ-साथ ठेकेदारों को जगाने के लिए निर्माण विभाग के अधिकारी की प्रतीकात्मक प्रतिमा पर कालिख पोती गई। निर्माण विभाग के इन सभी एकाधिकारों के कारण nagpur के नागरिकों को बहुत नुकसान हुआ है और उनमें सार्वजनिक निर्माण विभाग के खिलाफ बहुत गुस्सा है। सबसे गंभीर बात यह है कि nagpur शहर में जितने भी सीमेंट कंक्रीटिंग सड़कें की गई है वे बेहद घटिया गुणवत्ता की है और हर सड़क पर बड़ी-बड़ी दरारें पड़ गई है, मानो जैसे भूकंप आ गया हो।
गांजाखेत गोळीबार व्यापारी संघातर्फे मध्य nagpurमध्ये फार मोठी व्यापारी पेठ आहे. इथून उत्तर nagpurमध्ये जाण्याकरता पाचपावलीचा एक पूल आहे, एकमेव पूल आहे आणि सर्व व्यापारी इथून तिकडे जातात, तिकडून रोज या ठिकाणी इकडे येतात. अ, त्या पुलाची अवस्था एवढी गंभीर झालेली आहे, एवढे खड्डे त्या ठिकाणी पडलेले आहेत, हे अधिकारी झोपलेले आहेत का असा आमचा प्रश्न आहे. आज आम्ही त्या ठिकाणी सर्व, सर्व तुमच्या पत्रकार मंडळीतर्फे ते मी फोटोग्राफ्स तुम्हाला दिलेले आहेच. एवढे खड्डे nagpurमध्ये कोणत्याही पुलावर तुम्हाला सापडणार नाही, जे पाचपावली पुलावर सापडते आहे. तर आम्ही सर्वांनी असं ठरवलेलं आहे, आज प्रतिकात्मक पुतळा त्यांचा त्याला काळं तोंडाला लावला आम्ही आणि आम्ही आव्हान करतो आहे की जे अधिकारी एवढं दुर्लक्ष करतात एवढा महत्त्वाच्या, अ, कामाकरता, तर त्यांनी दहा ते बारा दिवसामध्ये जर या गड्डे बुजवले नाही तर आम्ही आमचे आंदोलन तीव्र करू व जे अधिकारी जबाबदार असतील त्यांच्या तोंडाला काळे फासू असं मी इथे जाहीर करतो आहे.
ये संबंधित ठेकेदारों के काम की गुणवत्ता को उजागर करता है और पीडब्ल्यूडी इंजीनियरों और जेई द्वारा ठेकेदारों के साथ वित्तीय मिलीभगत का सुझाव देता है, जो घटिया ठेकेदारों पर आंखें मूंद लेते हैं। nagpur शहर में पांचपावली पुल उत्तरी nagpur और मध्य nagpur के मुख्य बाजार क्षेत्र को जोड़ने वाला मुख्य परिवहन पुल है और यह जीर्ण शीर्ण स्थिति में है। वाहन चलाते समय बड़े गड्ढों के कारण नागरिकों के साथ कई दुर्घटनाएं हो रही है, जिससे रीढ़ की बीमारियां और पीठ दर्द हो रहा है। इसके लिए इस आंदोलन में नागरिकों को पीठ दर्द के इलाज के तौर पर झंडू बाम वितरित किया गया। इस मौके पर चेतावनी दी गई कि अगर सात दिन के अंदर इस सड़क पर लगे पत्थरों की मरम्मत नहीं की गई तो इस पुल पर सड़क जाम कर जन आंदोलन तेज किया जाएगा। विरोध प्रदर्शन में शहरी प्रकोष्ठ के अध्यक्ष श्रीकांत शिवनकर, गांजा गेट व्यापारी संघ के अध्यक्ष महेश श्रीवास, उपाध्यक्ष रवि पराते सहित अन्य लोग उपस्थित थे। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहट के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।